नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube चैनल PFP में। आज हम IndiaMart के बारे में बात करने वाले हैं। स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई से ऑलमोस्ट 60% क्रैश हो चुका है, भारी गिरावट देखने को मिली है। तो पैनिक होना तो जायज़ होता है, लेकिन गिरावट क्यों हुई है समझने की कोशिश करेंगे और एज ए रिटेल इन्वेस्टर हमें क्या करना चाहिए इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहला रीज़न ये है कि वैल्यूएशंस बहुत ही ज़्यादा हाई हो गए थे। स्टॉक में जिस प्रकार की तेज़ी देखने को मिली थी तो स्टॉक के वैल्यूएशंस आपको प्रीमियम साइड पे ट्रेड करते हुए नजर आते थे, इसीलिए स्टॉक में गिरावट हुई है। दूसरा रीज़न ये है कि IndiaMart ने अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट किया है फिनटेक कंपनीज में, software as a service based companies में इन्वेस्टमेंट किया है। तो अभी एक बार के लिए इन्वेस्टमेंट तो हो गया है, पैसा तो निकल गया है, रिटर्न्स मिलेगा नहीं मिलेगा श्योरिटी नहीं होती है। अगर रिटर्न्स मिलते भी हैं तो अभी नहीं मिलने वाले हैं। IndiaMart के फाइनेंशियल पर कोई इंपैक्ट अभी नहीं आने वाला है, फ्यूचर पे आने वाला है। और जनरली मार्केट ऐसे एक्विजिशन को पॉजिटिवली नहीं लेती है, क्योंकि मार्केट को लगता है एक बार के लिए तो अभी कंपनी के हाथ से पैसा जा रहा है और एग्जीक्यूशन रिस्क रहता है, जो एक्वायर किया है उसका फायदा होगा नहीं होगा, इन सब रीजंस की वजह से भी IndiaMart में हमें गिरावट नजर आती है। दो रीजंस तो हो गए, लेकिन मुख्य तीसरा कारण यह है कि कंपनी के ऑपरेटिंग मार्जिन में हमें गिरावट देखने को मिल सकती है। कंपनी के खर्चे थोड़े से बढ़ सकते हैं, एम्प्लॉय कॉस्ट बढ़ सकते हैं और मार्जिन फिलहाल अभी सस्टेनेबल नहीं दिखाई पड़ते हैं। कोविड नाइन्टीन की वजह से कंपनी के मार्जिन्स बहुत ही ज़्यादा अच्छे हो गए थे, लेकिन ये सस्टेनेबल नहीं है। वापस हमें यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है। लॉजिकली मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। सपोज एक कंपनी का रेवेन्यू 100 करोड़ के आसपास है, उसका मार्जिन है 20% का, तो प्रॉफिट निकल कर आता है 20 करोड़ का। अभी एक साल के लिए कुछ ऐसा तो हुआ है, सब कुछ सुधर गया है, मार्जिन आपको एकदम से जंप होते हुए नजर आए, 40% के मार्जिन हो गए, रेवेन्यू नहीं बढ़ा है, सेल्स में कोई बड़ा डिफरेंस नहीं आया, लेकिन यहाँ पर मार्जिन बहुत अच्छे हो गए, तो 20 करोड़ की जगह 40 करोड़ का प्रॉफिट हो गया। तो यहाँ पर आपको शेयर प्राइस में तेजी देखने को मिली क्योंकि प्रॉफिट बढ़ गया है। लेकिन ये जो मार्जिन हैं सस्टेनेबल नहीं है, अगले साल कंपनी ये सब सस्टेन नहीं कर पाएगी, तो वापस हमें 20% का मार्जिन देखने को मिला, वापस ये 20 करोड़ के प्रॉफिट पे आ चुके हैं। तो यहाँ पर सेम कंडीशन पे आ चुका है, तो स्टॉक में वापस हमें गिरावट देखने को मिली। सेम केस हमें IndiaMart में भी दिखाई पड़ता है, मार्जिन्स बढ़ गए इसलिए एक बार स्टॉक बढ़ गया, प्रॉफिट भी बढ़ गया, सब कुछ रिफ्लेक्ट हो रहा था, लेकिन वापस ये मार्जिन नहीं दिखाई पड़ रहे हैं, तो स्टॉक में हमें गिरावट देखने को मिल रही है। कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात करें तो number of users visiting the online market place 259 millions हैं as of December 21, latest data है। एवरेज रेवेन्यू पर यूजर के बारे में बात करें तो ये है 48,000 का, जो कि ऊपर जा रहा है। पेइंग सब्सक्रिप्शन के बारे में बात करें 156,000 ऐसे लोग हैं जो कि पेइंग सब्सक्राइबर्स हैं। रजिस्टर्ड बायर्स के बारे में बात करें तो 143 मिलियन रजिस्टर्ड बायर्स हमें नजर आते हैं। ऑनलाइन मार्केट प्लेस में IndiaMart सबसे बड़ी कंपनी है, लीडिंग कंपनी हमें दिखाई पड़ती है।
फंडामेंटल रेशियोज के बारे में बात करें तो आर ओ ई 17% है, आर ओ सी 19% है, जो कि अपने एवरेजेस से नीचे जाता हुआ नजर आता है। नेट प्रॉफिट मार्जिन लेटेस्ट है 41% का और 3 ईयर एवरेज है 22% का। लेटेस्ट से क्या मतलब है? लेटेस्ट से मतलब है एफ वाई ट्वेंटी वन, जहां पर मार्जिन्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके थे, तो ये मार्जिन्स वापस हमें 22, 23 की रेंज में आते हुए नजर आते हैं, तो प्रॉफिट कम हो जाएगा, इसीलिए स्टॉक में गिरावट हो रही है। डेट टू इक्विटी के बारे में बात करें तो लेटेस्ट जीरो है, कंपनी पर कोई कर्जा नहीं है, ये एक अच्छी बात है। कंपनी का फाइनेंशियल ट्रेंड आपके सामने है, यहाँ पर क्लियरली पता चलता है। देखिए रेवेन्यू में कोई बड़ा जंप नहीं हुआ, लेकिन मार्जिन्स में बहुत अच्छा जंप हुआ, तो प्रॉफिट आपको जंप होता हुआ नजर आया। रेवेन्यूज भी अभी यहाँ पर कोई खास इंक्रीज नहीं हुआ है, लेकिन अभी मार्जिन्स नीचे चले गए हैं, इसलिए प्रॉफिटेबिलिटी में हमें यहाँ पर गिरावट देखने को मिलेगी, जिससे ईपीएस कम हो जाएगा, वैल्यूएशन ज़्यादा हो जाएगा, तो वैल्यूएशन को वापस कंट्रोल करने के लिए स्टॉक में फिलहाल हमें गिरावट देखने को मिल रही है। शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें, टोटल प्रमोटर होल्डिंग है 49.52%, जिसमें से कुछ प्लेज नहीं है। 4.41% म्यूचुअल फंड के पास है, other DII almost 1%, FII 26%, retail category 18.6%। Analyst के रेटिंग के बारे में बात करें तो 9 एनालिस्ट ने स्टॉक को कवर किया, जिसमें से 77% का मानना है कि स्टॉक में खरीदारी करनी चाहिए। हायर साइड पे 106% का अपसाइड है, मीडियन है 59% का अपसाइड और लोअर साइड पे 20% की गिरावट बताई जा रही है, जो कि अप्रॉक्सीमेटली 3500 का लेवल है। ये लेवल आ सकता है, नहीं आ सकता, ये हम चार्ट पर भी देखेंगे। 13,000 करोड़ की मार्केट कैप है, 4033 का लास्ट रेट प्राइस है, जो कि आज हमें 8.5% नीचे आता हुआ नजर आया। 45 का पीई रेशियो है, तो वैल्यूएशन अब ये हमें कंफर्ट की तरफ बढ़ता हुआ नजर आता है। स्टॉक के चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि अक्टूबर में ये स्टॉक हमें 7000 के ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आता था। इनफैक्ट ये 9000 के भी ऊपर गया था। 200 डेज का मूविंग एवरेज यहाँ पर टूटता हुआ नजर आया, उसके बाद स्टॉक में अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है। यहाँ पर आप देख पाएंगे 100 डेज के मूविंग एवरेज ने भी क्रॉस ओवर कर दिया है, उसको भी काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुका है, एक महीने से ज़्यादा हो चुका है और स्टॉक कंटिन्यूसली वीक होता जा रहा है। आर एस I 20.63 है, काफ़ी ज़्यादा वीकनेस है। वीकली चार्ट के बारे में बात करें तो यहाँ पर आप देख पाएंगे 20 वीक्स के मूविंग एवरेज ने 50 वीक्स के मूविंग एवरेज को भी क्रॉस ओवर कर दिया है। वीकली आरएसआई 25.84 है, काफ़ी ज़्यादा वीकनेस यहाँ पर हमें नजर आती है और चार्ट काफ़ी ज़्यादा क्लीन है क्योंकि ज़्यादा पुरानी लिस्टिंग भी हमें दिखाई नहीं पड़ती। 2019 में लिस्ट हुआ था, स्टॉक ने ओवरऑल अच्छा ही परफॉर्म किया है, लेकिन मार्जिन्स यहाँ पर बेटर हो गए तो स्टॉक में हमें बहुत अच्छी तेज़ी देखने को मिली। स्टॉक ने फिर साइडवेज मूवमेंट किया और वापस हमें ये नीचे की तरफ आता हुआ नजर आता है।
चार्ट पर हमें तीन लाइंस नजर आती है। सबसे पहली लाइन जो ब्लैक लाइन आपको ये नजर आती है, ये है 6900 अप्रोक्सीमेटली 7000 का राउंड ऑफ लेवल हम यहाँ पर पकड़ कर रखते हैं। 7000 के लेवल पर जब ये स्टॉक ट्रेड करा था तब हमने वीडियो के द्वारा आपको बताने की कोशिश की थी कि स्टॉक में हमें अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल सकती है। अगर ये 7000 का लेवल टूट जाता है तो डायरेक्टली हमें 5000 का लेवल देखने को मिल सकता है। और वहाँ पर हम सबने रीजंस भी डिस्कस किए थे कि क्यों ये गिरावट हो सकती है, सब कुछ डिस्कस किया था। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है, टॉप राइट कॉर्नर पे आपको लिंक मिल जाएगी, आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो स्टॉक में उसी प्रकार से हमें गिरावट भी देखने को मिली। स्टॉक हमें 5000 तक आता हुआ नजर आया, 4500 पे इसने सपोर्ट लिया, थोड़ा बाउंस दिखाया। यहाँ पर हमने फिर से एक वीडियो के माध्यम से डिस्कस किया था कि स्टॉक में अभी क्या चल रहा है, तो अभी यहाँ पर क्या सोचना चाहिए, स्टॉक क्या वापस ऊपर जाएगा या फिर वापस गिरावट देखने को मिली थी। तब हमने डिस्कस किया था कि यहाँ पर अभी के लिए कुछ बता नहीं सकते, वेट एंड वॉच करना चाहिए। ये कुछ इस प्रकार का चार्ट था। तब हमने बताया था अगर ये लेवल टूट जाता है तो हम यहाँ पर बुलिश हो सकते हैं और अगर ये लेवल टूट जाता है तो हम बियरिश हो सकते हैं। वो वीडियो आप देखना चाहते हैं तो आपको टॉप राइट कॉर्नर पे लिंक मिल जाएगी। तो फिलहाल यहाँ पर सिचुएशन हमें नीचे के साइड की दिखाई पड़ती है, क्योंकि नीचे का लेवल हमें यहाँ पर टूटता हुआ नजर आता है और डिसाइसिवली टूटता हुआ नजर आया है। तो नेक्स्ट सपोर्ट क्या नजर आता है, 3000 का लेवल हमें यहाँ पर नजर आता है, उसमें कोई डाउट नहीं है। एनालिस्ट ने जो लेवल बताया है 3400 का लेवल, वो तो देखने को मिल सकता है। मेरे हिसाब से, मेरी एनालिसिस के हिसाब से यहाँ पर 3000 का लेवल भी दिखाई पड़ सकता है, क्योंकि उसके पहले एक्चुअली चार्ट पर कोई सपोर्ट नहीं है। जब स्टॉक 7000 पे चल रहा था तब मैंने शेयर किया था आपके साथ कि यहाँ पर गिरावट हो सकती है, डायरेक्टली स्टॉक 5000 तक आ सकता है, तेज़ी से आ सकता है। तब किसी ने बिलीव नहीं किया था, कुछ लोग तो कमेंट में गाली गलौज तक भी उतर आए थे। लेकिन यहाँ पर 5000 का तो लेवल आया, लेकिन मेरी इमेजिनेशन से भी आगे जा रहा है स्टॉक। 5000 का लेवल मेरे हिसाब से होल्ड करना चाहिए था, लेकिन मेरी इमेजिनेशन से आगे जा रहा है और 3000 की तरफ हमें ये बढ़ता हुआ नजर आता है। तो फिलहाल यहाँ पर करना क्या चाहिए, अगर आप यहाँ पर स्टॉप लॉस लेना चाहते हैं तो ये जो करंट मार्केट प्राइस है आप निकल सकते हैं, क्योंकि ये सपोर्ट ऑलरेडी टूट चुका है। यहाँ पर आप देखिए ये लो भी आपको टूटता हुआ नजर आता है और उसके नीचे ये क्लोज भी हो चुका है। तो यहाँ पर जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हैं, पोजिशनल इन्वेस्टर्स हैं, वो यहाँ पर एग्जिट करने के बारे में सोच सकते हैं। और लॉन्ग टर्म के बारे में बात करें तो मेरे हिसाब से अभी तो 3000 इनएविटेबल सा दिखाई पड़ता है, तो 3000 के लेवल का वेट करना मेरे हिसाब से बेहतर रहेगा। वहाँ पर आप चाहे तो एक्यूमुलेट करने के बारे में सोच सकते हैं। और बुलिश पोजीशन कब बनानी चाहिए, इन्वेस्टर्स का तो हमने डिस्कस कर लिया। बुलिश कब होना चाहिए टेक्निकली, टेक्निकली बुलिश जब तक ये 5500 के लेवल नहीं, नहीं तोड़ता है तब तक यहाँ पर बुलिश होने के बारे में नहीं सोचना चाहिए। तब तक यहाँ पर बेचने की सेल ऑन राइज वाली ये मार्केट रहेगी। जब तक ये 5500 का लेवल इंटैक्ट है तब तक ये सेल ऑन राइज है, इसके ऊपर जाता है तो हम टेक्निकली बाय ऑन डिप्स के बारे में सोच सकते हैं।
तो फिलहाल स्टॉक में यहाँ पर 3000 का लेवल आ सकता है। तो ऐसा नहीं है कि सब कुछ खराब ही चल रहा है, stock market और बिजनेस कई बार उल्टे चलते हैं, आपको पता ही होगा। यहाँ पर एक एग्जांपल मैं आपको दे देता हूँ, फिर हम IndiaMart के बारे में बात करते हैं। 2000 के टाइम पे IT के स्टॉक्स बहुत ही तेज़ी से ऊपर जा रहे थे, उसके बाद जब वो बबल बर्स्ट हो गया तो कंटिन्यूसली गिरावट हो रही थी। तो ऐसे टाइम पे इन्फोसिस का जो शेयर था वो आपको ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंटिन्यूसली 2-3 साल के लिए नीचे आता हुआ नजर आया। अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली, स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई से 80-90% गिर गया। लेकिन प्रॉफिट के बारे में बात करें तो प्रॉफिट कंटिन्यूसली ऊपर जा रहा था। तो स्टॉक नीचे आ रहा है उसका मतलब ये नहीं है कि सब कुछ खराब है, यहाँ पर सब कुछ एकदम सिचुएशन खराब हो गई है, फंडामेंटल खराब हो गया है, ऐसा नहीं है। IndiaMart में भी सेम केस है, IndiaMart में भी पॉजिटिव्स नजर आते हैं, कंपनी के फंडामेंटल्स एक्चुअली अच्छे नजर आते हैं, कंपनी की ग्रोथ काफ़ी अच्छी नजर आती है और सिर्फ कंपनी की ग्रोथ नहीं पूरे सेक्टर की ग्रोथ काफ़ी अच्छी है। अब ये छोटा सेक्टर है, सेक्टर में ही काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ है, उसमें ये लीडिंग कंपनी हमें नजर आती है। कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न काफ़ी अच्छा है, मोस्ट ऑफ द एनालिस्ट हमें बुलिश नजर आते हैं। DII ने अपना स्टेक भी यहाँ पर थोड़ा बहुत इंक्रीज किया है। नेगेटिव्स के बारे में बात करें, टेक्निकल्स यहाँ पर वीक चल रहे हैं, उसमें कोई डाउट नहीं है। वैल्यूएशन भी अब भी थोड़ा बहुत प्रीमियम है, पहले जैसा प्रीमियम नहीं रहा है, प्रीमियम थोड़ा कम हो चुका है। FII का स्टेक हमें कम होता हुआ नजर आया और मार्जिन हमें यहाँ पर कम होते हुए नजर आते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में क्या करना चाहिए? शॉर्ट टर्म और मिड टर्म के लिए तो हमें अवॉइड ही करना है, लॉन्ग टर्म के लिए आप खरीदारी करने के बारे में सोच सकते हैं। कौन से लेवल पे खरीदना चाहिए ये सब तो हमने यहाँ पर ऑलरेडी चार्ट पर डिस्कस कर दिया है। 3000 का लेवल हमें दिख सकता है, वहाँ पर थोड़ी बहुत खरीदारी करने के बारे में सोच सकते हैं। यहाँ पर मैं एक चीज़ रिपीट करना चाहूँगा कि कई बार यहाँ पर लोग कहेंगे कि अभी ये स्टॉक 60% गिर चुका है, 70% गिर चुका है, तो ऐसे टाइम पे क्यों खरीदना चाहिए? तो देखिए, स्टॉक और कंपनी कई बार अलग-अलग काम करती है। ये स्टॉक इतना ऊपर गया फिर इतना नीचे आ गया है, तो यहाँ पर हम ये सारी चीज़ें ठीक से एनालाइज नहीं कर पाए कि भाई मार्जिन्स की वजह से प्रॉफिट बढ़ गया, ये मार्जिन सस्टेनेबल नहीं है तो एक बार बाद में स्टॉक फिर से नीचे आ जाएगा। ये हम एनालाइज नहीं कर पाए हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि कंपनी ख़राब हो गई है। जब स्टॉक 7000 पे चल रहा था तब मैं यहाँ पर ये सारे पॉइंट्स दिखाकर आपको यही बता रहा था कि स्टॉक में गिरावट हो सकती है, तब भी मुझे यहाँ पर क्रिटिसाइज करने वाले लोग थे। अब यही सेम पॉइंट्स दिखाकर मैं आपको बता रहा हूँ कि एक्चुअली कंपनी में कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, ये वैसे भी अनसस्टेनेबल मार्जिन थे, ये नॉर्मल लेवल पे ही आ चुके हैं। तो अभी अब भी यहाँ पर मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि कोई ना कोई तो मुझे यहाँ पर क्रिटिसाइज़ करेगा, लेकिन लॉजिकली यहाँ पर एनालाइज करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है और उसी प्रकार से आपको यहाँ पर अपने डिसीजंस लेने चाहिए। I hope आपको ये वीडियो पसंद आता है, आपके इन्वेस्टमेंट ट्रेडिंग डिसीजन में आपको ये मदद करता है। Thank you, stay happy, happy investing.